हेलो दोस्तों, आज हम the last of us का एपिसोड थ्री देखने वाले हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम जॉल और एली को जंगल में देखते हैं। वो लोग वेस्ट बॉस्टन से 10 माइल्स दूर थे। एली जॉल से कहती है कि वो उसे किसी भी चीज़ के लिए ब्लेम ना करे, क्योंकि उन्हें कार बैटरीज की ज़रूरत थी, जिसके लिए वो एली को साथ लाने का डिसीजन लिए थे। फिर वो दोनों जॉल के दोस्त बिल और फ्रैंक की तरफ पाँच माइल की हाइकिंग करते हुए बढ़ते हैं। एली जॉल से पूछती है कि उसके फोरहेड में किस चीज़ का मार्क है, क्या वो कहीं सीढ़ियों से गिर गया था? जॉल उसे बताता है कि ये मिस्ड गन शॉट्स के मार्क हैं। फिर वो दोनों कम्बरलैंड फार्म पहुंचते हैं, जहां जॉल ने कुछ सप्लाईज छिपा के रखी हुई थी। वहां रखी चीज़ें एली को बहुत सरप्राइज़ करती हैं। फिर वो एक कमरे में जाती है। वो देखती है कि नीचे जाने के लिए एक रास्ता बना हुआ है। वो उस एंट्रेंस को खोलती है और टॉर्च से नीचे के हालात देखने के बाद बेसमेंट में उतर आती है। वहाँ काफ़ी अंधेरा था। वो एक्सप्लोर कर ही रही थी तभी उसे कुछ आवाज़ सुनाई देती है। एली टॉर्च जलाकर देखती है तो वहाँ एक इन्फेक्टेड पत्थरों के बीच दबा पड़ा हुआ था। वो उसके पास जाती है और उसके फोरहेड पर एक कट लगाती है और उसकी आंख पर चाकू से अटैक कर उसे मार डालती है। यहाँ जॉल को अपनी सप्लाईज मिल गई थी। एली की आवाज़ ना सुनाई देने पर वो एली की तरफ बढ़ता है, पर उतने में एली वापस आ जाती है। वो दोनों फिर से आगे बढ़ चलते हैं। एली को एक पुराना क्रैश्ड प्लेन दिखता है, जिसे देखकर वो काफ़ी अमेज्ड हो जाती है। फिर वो जॉल से पूछती है कि आखिर हुआ क्या था, सब अचानक इन्फेक्टेड कैसे हो गए। जॉल बताता है कि कॉर्डिसेप म्यूटेट हुए और कुछ खाने पीने की चीज़ों में आ गए, जैसे कि शक्कर और आटे में। और कुछ ब्रांड्स ऐसे हैं जो अपने प्रोडक्ट वर्ल्ड वाइड सप्लाई करते हैं। लोगों ने उन्हें खाया और उनकी तबीयत ख़राब हुई और फिर वो एक दूसरे को काटने लगे और इसी तरह कुछ दिनों में सारे के सारे इन्फेक्टेड हो चले। जॉल अचानक रुक जाता है और कहता है कि हम दूसरे रास्ते से जाएंगे, वहाँ कुछ ऐसा है जो तुम्हें नहीं देखना चाहिए। एली जॉल की बात नहीं सुनती और आगे बढ़ती है। वो देखती है रोड के किनारे बहुत सारे स्केलेटन्स पड़े हुए हैं। जॉल बताता है कि इन्फेक्शन फैलने के एक हफ्ते बाद सोल्जर्स छोटे गांव के बचे हुए अनइन्फेक्टेड लोगों को लेकर आए थे, पर क्यूजी में जगह नहीं थी क्योंकि मरे हुए इंसान इन्फेक्टेड नहीं हो सकते, इसीलिए वो सभी अनइन्फेक्टेड लोगों को मार डालें। अगले सीन में हम उन इंसानों को देखते हैं जिनकी हड्डियां पड़ी हुई थी और ये फ्लैशबैक है 2003 का। सोल्जर्स गांव के लोगों को ट्रक में भर रहे थे सेफ जगह यानी क्यूजी ले जाने के लिए। वहीं कैमरे के पीछे से बिल अपने बेसमेंट में छिपा ये सब देख रहा था। उसके बेसमेंट में बहुत सी गन्स और बहुत सी सप्लाईज पड़ी हुई थी। सोल्जर्स लोगों को अपने साथ ले जाते हैं। सभी के जाने के बाद बिल अपने बेसमेंट से बाहर आता है और बाहर आकर वो कंफर्म करता है कि सब जा चुके हैं। फिर वो बहुत सी तैयारियां करता है। वो एक बोट चुराता है और लोकल गैस स्टेशन से टैंक फिलअप करता है, होम डिपो से सप्लाईज लेता है, गैस प्लांट में पावर बैक के लिए जाता है, वाइन शॉप से बहुत सी वाइन्स उठाता है, जनरेटर सेटअप करता है, पूरे टाउन में फेंसिंग लगाता है, सब्जियां उगाता है और फार्म्स एनिमल भी पालता है। सीधे शब्दों में कहा जाए तो अपनी एक छोटी सी दुनिया बना लेता है।
बिल डाइनिंग में बैठा हुआ डिनर कर रहा था, तभी स्क्रीन में उसे एक इन्फेक्टेड आता दिखता है, जो कि उसका सिक्योरिटी सिस्टम पार नहीं कर पाता और मर जाता है। चार साल बीत जाते हैं। बिल अपने बेसमेंट में काम कर रहा था, तभी उसे पता चलता है कि उसके बनाए गड्ढे में कोई फंसा हुआ है। वो चेक करने जाता है तो आवाज़ आती है कि मैं इन्फेक्टेड नहीं हूँ। बिल उसे सीढ़ी देता है जिसमें से वो आदमी बाहर आता है। बिल अभी भी उसे गन पॉइंट पर ही रखा हुआ था। वो बताता है कि उसके साथ दस और लोग थे, पर अब वो अकेला बचा है और वो सब बॉस्टन की तरफ जा रहे थे। वो उसे मशीन से चेक करता है जो कि ग्रीन हो जाती है। बिल उसे बॉस्टन का डायरेक्शन बताते हुए उसे वहाँ से जाने को कहता है, पर वो आदमी उससे कुछ खाने को माँगता है और बताता है कि उसने दो दिन से कुछ नहीं खाया। बिल कहता है कि इस तरह वो और भी लोगों को खाने के लिए ले आएगा, जिस पर वो आदमी कहता है कि नहीं, वो ऐसा नहीं करेगा। बिल आखिरकार मान ही जाता है। वो आदमी शावर लेता है। बिल उसके लिए कुछ कपड़े छोड़ जाता है। अगले सीन में वो आदमी डाइनिंग पर बैठा था। वो देखता है कि चीज़ों पर काफ़ी डस्ट जमी हुई है। उतने में बिल खाना लेकर आता है। वो आदमी इतने सालों बाद प्रॉपर खाना देखकर बहुत खुश हो जाता है और मज़े से अपना खाना खाता है। बिल उसे थोड़ी वाइन भी देता है। खाने के बाद उसे thanks कहता है और जाने को कहता है, पर उससे पहले वो दूसरे रूम में रखा हुआ पियानो प्ले करने जाता है। वो पियानो थोड़ा बुरा प्ले करता है, जिससे बिल उसे रोक देता है। वो आदमी बिल को प्ले करने के लिए इंसिस्ट करता है। बिल पियानो प्ले करते हुए किसी की यादों में खो जाता है, जिस पर वो आदमी उससे पूछता है कि कौन थी वो लड़की। बिल कहता है कि कोई नहीं। इन दोनों के इमोशंस काफ़ी अनबैलेंस्ड हो जाते हैं और वो एक दूसरे को किस करते हैं। वो आदमी अपना नाम फ्रैंक बताता है और बिल को शावर लेने को कहता है। बिल बाथरूम से बाहर आता है और फ्रैंक बेड पर उसका वेट कर रहा था। बिल भी बेड पर आता है और वो दोनों एक दूसरे के क्लोज आते हैं। सीन शिफ्ट होता है और बिल और फ्रैंक के रिलेशनशिप को तीन साल हो चुके थे। यहाँ फ्रैंक और बिल एक दूसरे से लड़ रहे थे। फ्रैंक को घर और शॉप्स को पेंट करना था और सराउंडिंग्स में थोड़ा बहुत रिपेयर भी, जिस पे बिल एग्री नहीं कर रहा था। फ्रैंक बताता है कि वो कुछ दोस्तों को बुलाएगा जो कि उसने रेडियो के थ्रू बनाए हैं। बिल गुस्सा करता है, पर फ्रैंक फ्रेंड्स बुला ही लेता है, जो कि और कोई नहीं बल्कि टेस और जॉल हैं। बिल का हाथ गन से हट ही नहीं रहा था। वहीं फ्रैंक काफ़ी खुश था। फ्रैंक टेस को कहता है कि वो लोग एक साथ काम करेंगे और टेस के साथ घर के अंदर चला आता है। इस सब से बिल काफ़ी अपसेट था। जॉल कहता है कि वो उसके फ्रस्ट्रेशन समझ सकता है और उससे डील की बातें करता है, पर बिल एग्री नहीं कर रहा था। तभी जॉल कहता है कि वो फेंस कमज़ोर पड़ रही है और वो उसे क्यूजी से मजबूत फेंस प्रोवाइड करवा सकता है। फ्रैंक टेस के साथ रेडियो कोड्स डिस्कस कर रहा था, जो कि हमने फर्स्ट एपिसोड में देखा था। जॉल बिल को बताता है कि फेडरा तो नहीं, पर रेडर पर अटैक कर सकते हैं और वो रात की शांति में गन्स के साथ आते हैं। तीन साल गुजर चुके थे, यानी वक्त था 2013 का।
बिल और फ्रैंक जॉगिंग कर रहे थे। फ्रैंक बिल को अपनी लगाई हुई स्ट्रॉबेरीज दिखाता है, जिसके बीज उसने टेस और जॉल से एक गन के बदले लिए थे। दोनों साथ में बहुत खुशी से स्ट्रॉबेरीज खाते हैं। सीन शिफ्ट होता है। रात का समय था और रेडर्स अटैक कर रहे थे। फ्रैंक शोर से जाग जाता है और बिल को नहीं पाता, तो उसे ढूंढता हुआ वो बाहर जाता है तो देखता है कि वो रेडर्स पर फायरिंग कर रहा था। तभी बिल को गन शॉट लग जाती है और फ्रैंक बिल को अंदर लेकर आता है और ट्रीटमेंट देता है, पर बिल को लगता है कि वो नहीं बच पाएगा। वो फ्रैंक को जॉल और टेस के साथ रहने को कहता है, जिस पर फ्रैंक कहता है कि उसे कुछ नहीं होगा। सीन शिफ्ट होता है और उस इंसिडेंट को 10 साल बीत चुके थे और फ्रैंक और बिल काफ़ी बूढ़े हो चुके थे। फ्रैंक बीमार रहने लग गया था। वो कुछ पेंटिंग्स बना रहा था और बिल पौधों को पानी दे रहा था। फिर दोनों साथ में खाना खाते हैं। फ्रैंक के लिए खुद से पानी पीना भी मुश्किल हो रहा था। फिर बिल फ्रैंक को बेड पर सुलाने में मदद करता है और खुद भी सो जाता है। सुबह बिल देखता है कि फ्रैंक अपनी व्हील चेयर पर बैठा था। बिल उसे वापस बेड पर लाने को कहता है, जिस पर फ्रैंक मना कर देता है और कहता है कि आज उसका आखिरी दिन है। और बिल से कहता है कि उसने सोच लिया है और बताता है कि वो बिल के साथ ब्रेकफास्ट करना चाहता है, वो बुटीक जाना चाहता है जहाँ से दोनों के लिए कपड़े लाएगा और वो दोनों शादी करेंगे। और वो चाहता है कि वो डिनर साथ करे और बिल उसकी सारी दवाइयाँ वाइन में मिलाकर उसे सर्व करे और रात में वो बिल के साथ हमेशा के लिए सो जाए। बिल रोने लगता है पर उसका कहना मानने को आखिरकार तैयार हो जाता है। वो दोनों बिल्कुल वैसा ही करते हैं, बुटीक से कपड़े लाकर एक दूसरे से शादी। और बिल वही डिनर बनाता है जो वो पहली बार उनने साथ किया था और आखिर में उसे वाइन देता है जिसमें वो दवाइयाँ क्रश करके डालता है। दोनों साथ में वाइन पीते हैं। फ्रैंक बिल से पूछता है कि क्या बॉटल्स में भी दवाइयाँ मिली थी, जिस पर बिल एग्री करता है और कहता है कि वो भी अब बूढ़ा हो चुका है और फ्रैंक ही उसका पर्पस था। फ्रैंक कहता है कि वो इस बात पर बिल को बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता, पर हाँ ये रोमांटिक भी है, जिस पर दोनों इमोशनली हंसने लगते हैं और दोनों साथ में हमेशा के लिए सोने के लिए चले जाते हैं। सीन शिफ्ट होता है और जॉल और एली बिल और फ्रैंक की जगह पर पहुंचते हैं। जॉल नोटिस करता है कि पौधे सूखे हुए हैं और दरवाज़ा खुला हुआ था। वो बिल और फ्रैंक को आवाज़ लगाता है पर कोई रिप्लाई नहीं आता। वो एली को वहीं रुकने को कहता है। एली देखती है कि डाइनिंग पर रखा खाना सड़ चुका है। फिर उसकी नज़र टेबल पर रखे हुए एक नोट पर पड़ती है। यहाँ जॉल बेडरूम का दरवाज़ा नॉक कर रहा था। वो वापस आता है तो एली को नोट पढ़ते हुए देखता है। एली बताती है कि ये बिल और फ्रैंक ने लिखा है और साथ में एक चाबी भी छोड़ गए हैं। वो जॉल के लिए नोट पढ़ती है। उसमें लिखा था कि ये नोट जॉल या और कोई पढ़ रहा है तो बेडरूम में मत आना, स्मेल ना आए इसलिए हमने विंडोज़ खोल रखी हैं।
जो भी चाहिए वो तुम ले सकते हो। बंकर का कोड गेट के कोड से जस्ट रिवर्स है। जॉल, मैंने तुम्हें कभी पसंद नहीं किया, पर फिर भी हम दोस्त थे। मुझे दुनिया से नफरत थी और जब लोग मर रहे थे तो मैं बहुत खुश हो रहा था, पर मैं गलत था। एक इंसान उसके लिए इम्पोर्टेंस रखता था और उसने हमेशा उसे प्रोटेक्ट किया, इसीलिए तुम्हारे और मेरे जैसे लोग यहाँ हैं और तुम। इतना कह के एली चुप हो जाती है। जॉल आगे बढ़ता है तो उसमें लिखा हुआ था, तुम टेस को प्रोटेक्ट करना। जॉल घर से बाहर आता है और टेस का सोचकर रोने लग जाता है। फिर वो गैरेज में आता है और ट्रक की बैटरीज चेक करता है और उन्हें चार्ज के लिए लगा देता है। अंदर आकर एली को उसके हाथ दिखाने को बोलता है और उसे बताता है कि उसने ट्रक बैटरीज चार्ज पे लगाई है और उसे अपने भाई टॉमी के मिसिंग होने के बारे में बताता है और कहता है कि वो भी एक फायरफ्लाई है तो उसे पता होगा कि एली को आगे कहाँ ले जाना है। एली टेस का टॉपिक उठाती है जिस पर जॉल कहता है कि उसे कुछ रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे। रूल नंबर वन, वो कभी भी टेस्ट की बात नहीं करेगी। रूल नंबर टू, वो अपनी कंडीशन के बारे में किसी को भी नहीं बताएगी वरना लोग बिना सोचे समझे उसे मार डालेंगे। और रूल नंबर थ्री, वो जॉल की बातें मानेगी। वो एली के साथ बेसमेंट में आता है। एली इतनी सारी गन्स देखकर अमेज्ड हो जाती है। वो जॉल से खुद के लिए एक गन रखने को पूछती है पर जॉल उसे मना कर देता है। दोनों ज़रूरत के हिसाब से सामान पैक करते हैं। एली देखती है वहाँ गर्म पानी है और कहती है कि वो शावर लेगी और जॉल को भी शावर लेना चाहिए। जॉल बाथरूम में था। एली पूरे घर में चीज़ों को देख रही थी, तभी उसे ड्रॉअर में एक गन दिखती है। वो जल्दी से उसे अपने बैग में रखती है। उतने में जॉल भी आ जाता है पर वो एली को गन रखते हुए नहीं देख पाता। फिर दोनों ट्रक में बैठते हैं। एली पहली बार एक गाड़ी में बैठती थी। वो काफ़ी एक्साइटेड थी। जॉल उसे सीट बेल्ट लगाने को कहता है पर उसे सीट बेल्ट का कुछ मालूम ही कहाँ था। जॉल उसकी सीट बेल्ट लगाने में हेल्प करता है। एली एक कैसेट प्ले करती है और दोनों बिल और फ्रैंक के टाउन से बाहर निकलते हैं। और इसी के साथ एपिसोड थ्री होता है ख़त्म। मिलते हैं अगले एपिसोड में।